हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, शादी पार्टी में जाने से 10 मिनट पहले बस एक चीज़ मिलाकर Fair Lovely क्रीम में लगा लें। दोस्तों, आपका चेहरा काफ़ी गोरा चमकदार और सुंदर दिखने लगेगा। जी हाँ दोस्तों दोस्तों अगर आप काफ़ी सारे नए नए क्रीम्स और बाजारू प्रोडक्ट का इस्तेमाल करके काफ़ी थक चुके हैं तो अब आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ना ही आपको शादी पार्टी में जाने से पहले कभी भी ब्लीच और फेशियल कराने की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, आप घर पर ही काफ़ी आसानी से अपने चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं मात्र 10 मिनट के अंदर। दोस्तों, आज मैं आपको जो नुस्खा बताने आ रहा हूँ, ये नुस्खा काफ़ी असरदार नुस्खा है और दोस्तों होममेड भी है। दोस्तों, इसके लिए आपको बस एक Fair Lovely की ज़रूरत पड़ेगी और Fair Lovely में आपको बस एक चीज़ मिलाकर अपने चेहरे पर अप्लाई करना है और कुछ ही देर में आप देखेंगे आपके चेहरे पर एकदम फेशियल और ब्लीच की तरह काफ़ी अच्छा ग्लो आएगा। दोस्तों, चाहे लड़का हो या लड़की, कोई भी इस टिप्स को काफ़ी आसानी से अपने चेहरे पर अप्लाई कर सकता है। साथ ही इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। दोस्तों, ये काफ़ी असरदार है और इसका हमने काफ़ी लोगों पर ट्राई भी किया है। इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी हमें मिला, तो हमने चाहा कि क्यों ना आपके साथ भी ये टिप्स जो है शेयर की जाए। तो दोस्तों, इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर लेंगे एक खाली बाउल। खाली बाउल में दोस्तों हमें सबसे पहले यहाँ पर जरूरत पड़ेगी एक Fair Lovely क्रीम की, जो कि हम यहाँ पर इसमें एक चम्मच के बराबर Fair Lovely क्रीम ऐड करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपको हर रोज़ ऐसी नई नई जानकारियाँ और ब्यूटी टिप्स मिलती रहें। तो दोस्तों, इस तरीके से हमें यहाँ पर एक चम्मच के बराबर Fair Lovely क्रीम एक खाली बाउल में ऐड करनी है। दोस्तों, Fair Lovely क्रीम आपने काफ़ी पुराने समय से आप इसका जो नाम सुनते आ रहे होंगे। दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी क्रीम है और एक मल्टीविटामिन एडवांस क्रीम है जो कि हमारे चेहरे को काफ़ी अच्छा निखार देती है। अगर हम इसे रेगुलर अपने चेहरे पर अप्लाई करते हैं तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिलता है। लेकिन दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको तुरंत इसका रिजल्ट मिले, आप जो तुरंत अपने चेहरे पर ग्लो चाहते हैं, तो आपको मेरे द्वारा बताए गए इस तरीके से इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करना होगा। एक चम्मच Fair Lovely क्रीम लेने के बाद दोस्तों अगली चीज़ जो हम इसमें ऐड करेंगे वो दोस्तों सिंपल वाला कोलगेट का पेस्ट। दोस्तों, हमें यहाँ पर इसमें आधा चम्मच के बराबर सिंपल वाला कोलगेट का पेस्ट ऐड करना है। दोस्तों, कोलगेट का पेस्ट हमारे चेहरे को ठंडक देता है, जिससे कि हम काफ़ी अच्छा महसूस करते हैं। साथ ही हमारे चेहरे पर ग्लो लाने का भी काम करता है। कोलगेट का पेस्ट हमारे चेहरे के मुहासों को बढ़ने से रोकता है, साथ ही हमारे चेहरे के दाग धब्बों को भी खत्म करता है। कोलगेट का पेस्ट हमारी त्वचा के लिए काफ़ी अच्छा माना गया है। दोस्तों, कोलगेट का पेस्ट और Fair Lovely क्रीम लेने के बाद में अब इसके बाद अगली चीज़ जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो दोस्तों शहद। हम यहाँ पर इसमें आधा चम्मच शहद ऐड करेंगे।
शहद दोस्तों हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करता है, साथ ही हमारे त्वचा के अंदर जाकर त्वचा को गोरा चमकदार बनाने का भी काम करता है और त्वचा पर फेशियल मास्क की तरह काम करता है। दोस्तों शहद में काफ़ी ऐसे गुणकारी तत्व पाए जाते हैं जो हमारे चेहरे के दाग धब्बे, कालेपन और झाइयाँ झुर्रियाँ हमेशा के लिए ख़त्म कर देता है। शहद के इस्तेमाल से चेहरे पर काफ़ी अच्छा निखार आता है। दोस्तों तीनों चीज़ें लेने के बाद में अब आपको इन्हें अच्छे से मिक्स करना है और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार करना है। दोस्तों ये पेस्ट आपके चेहरे के जितने भी दाग धब्बे हैं, काले निशान हैं, झाइयाँ झुर्रियाँ हैं, Pigmentation है, सबको रिमूव करेगा। साथ ही आपके चेहरे के मैल और गंदगी को भी बाहर निकाल देगा और आपके चेहरे को मात्र 10 मिनट के अंदर गोरा चमकदार और सुंदर बना देगा। आप जो शादी पार्टी में जाने से पहले मात्र 10 मिनट पहले इस पेस्ट को अगर अपने चेहरे पर लगाते हैं तो आप देखेंगे आपका चेहरा काफ़ी गोरा चमकदार और सुंदर दिखने लगेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये तीनों चीज़ें आपस में अच्छे से मिलनी चाहिए। इस तरीके से दोस्तों इसे मिक्स करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने चेहरे पर थोड़ा सा नींबू का रस लेना है और उससे आपको मालिश करनी है। जैसे कि दोस्तों एक नींबू का रस लें और इसकी जो दो चार बूंदें अपने चेहरे पर या फिर कॉटन की मदद से अपने चेहरे पर लेकर इसे हल्के हाथों से इस तरीके से आपको इसकी मसाज करनी है। सिर्फ एक दो मिनट तक आप इसकी मसाज करें। दोस्तों नींबू का रस चेहरे पर ब्लीच की तरह काम करता है। ये आपके चेहरे की जितनी भी मैल है, गंदगी है, उसे बाहर निकालता है। साथ ही आपके चेहरे के अंदर जाकर त्वचा की साफ सफाई करने का काफ़ी अच्छा काम करता है। नींबू के रस की मदद से चेहरे पर ग्लो आता है। इस तरीके से मसाज करने के बाद में दोस्तों आपको इसे पोंछना नहीं है नींबू के रस को, आपको इस पेस्ट को लेना है और अपने चेहरे के ऊपर इस तरीके से इसे अप्लाई करना है। आपको पूरे चेहरे पर इसे लगा देना है। इस पेस्ट को दोस्तों चेहरे पर लगाकर आपको इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद दोस्तों आप इसे किसी सूखे हुए टॉवल से या फिर किसी कॉटन से इसे जो आप पोंछकर साफ कर दें। ध्यान रखें दोस्तों आपको चेहरे को पानी से साफ नहीं करना है। आप जो है सिर्फ सूखे कॉटन से या फिर टॉवल से इसे पेस्ट को जो पोंछ के साफ कर लें। दोस्तों आप देखेंगे आपके चेहरे पर काफ़ी अच्छा निखार आएगा। आपका चेहरा पहले से काफ़ी गोरा चमकदार और सुंदर दिखने लगेगा। आपको शादी पार्टी में जाने के लिए फेशियल और ब्लीच की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। आप काफ़ी कम पैसों में घर पर ही फेशियल जैसा निखार पा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपको ऐसे नए नए वीडियो हर रोज़ मिलते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।